इश्वर सत्य का सरूप है सत्य है इश्वर सत्य ही आपकी वानी से जो सच निकलता वही इश्वर है शब्द ही ब्रह्म है वेदान्त कहता जो आपकी वानी से सच निकलता है वो इश्वर है वही इश्वर है चित इश्वर रहता कहा है चित तमें चित यहां है तो फिर वो परमात्मा गलत क्यों होने देता है एक बात समझ में नहीं आती इस सास्त्र कहते हैं कि भगवान सब के भीतर रहता है तो बलातकार करने वाला क्या उसके भीतर ईश्वर नहीं था जब उसने बलातकार किया चोर की भीतर क्या इश्वर नहीं था जब उसने चोरी की यदी इश्वर था तो से ऐसा गलत काम करने से रोका क्यों नहीं यदी नहीं रोका तो ये सिद्ध हो गया कि इश्वर नहीं था यदी होता तो रोकता हाँ या ना IS को किलियर करते मेरी मा हम लोग ना गलत फेमी में जीते हैं हम लोगों को उचित ज्ञान नहीं हम लोगों को लगता है भगवान सब के भीतर है है लिखा है ग्रंथों में हरी व्यापक सरवत्र समाना सिय राम मया सब जग जानी निज प्रभु मया देखें ही जगत केहिसन करें ही विरोध सरवम खल विदम ब्रह्म हो लिखा है सोहम लिखा है लिखा है ग्रंठोंने कि सबके भीतर इश्वर होता है फिर प्रश्न ये खड़ा हुआ कि सबके भीतर यद परमात्मा है तो गलत करने वाले को रोका क्यों नही आज मैं आपको बताऊँगा कि इश्वर रहता तो है पर किस रूप में रहता है ये समझिएगा देखिए ये ये लाइट आपके घर लाइट है के नहीं है लाइट है आपने अपने घर की बोड में यदि हीटर का पलक लगा दिया तो कमरा क्या हो जाएगा हीटर का पलक लगा दिया तो कमरा क्या होगा जोर से बोलो एसी का पलक लगा दिया तो कमरा क्या होगा एसी का पलक लगाएंगे तो कमरा ठंडा होगा हीटर का पलक लगाएंगे तो कमरा गरम होगा अब आप बताओ के बिजली गरम थी या ठंडी थी बोलो बिजली ना तो गरम थी, ना तो ठंडी थी, बिजली तो एक पावर है, वो सिस्टम को पावर देती है, उसके बाद सिस्टम अपने आपको एक्टिव करता है, उसमें जो सिस्टम जो फिक्षर होते हैं, वो गरम का है या ठंड का है, बिजली गरम नहीं होती, ठंडी नहीं हो वो केवल पावर दे शक्ती है उसके बाद हीटर कपलक लगाना कि एसी कपलक लगाना वो मर्जी आपकी है उसी प्रकार जैसे हर घर में शुकतवा में जितने घर हैं हर घर के बोड में विजली है या नहीं हर बोड में विजली है उप्योग कैसे करना है वो आपकी मर्जी ऐस इसे हर जीव के अंदर ईश्वर है, पावर की रूप में, ईश्वर केवल पावर है, शक्ति है, अब उस सक्ति का सदुप्यों करना है, या दुरुप्यों करना है, ईश्वर ने आपको बुध्धी दे रखी है कि नहीं, यदि हम आपसे कहें कि गड़े में गिर जाओ, कुए आप कूद जाएंगे, कहो मेरी मा, यदि हम आपसे कहें कि कुए में कूद जाओ, तो क्या आप कूद जाएंगे, हाँ या ना, नहीं न, क्यों नहीं कूदेंगे, क्योंकि आपको पता है कि ये गलत है और ये सही है, आपको सही गलत का ज्यान है, आपके पास सही गलत की ठि निर्णे करिए कि ये सही है या गलत, इश्वर तो केवल आपको शक्ति दे रहा है देखने की, सूंगने की, चलने की, आप देखने की शक्ति इश्वर ने तो दे दिया, पर देखना किसे है, इस्त्री को देखना है, उरुष को देखना है, या गिर्धर गोपाल को देखना ह वो मर्झी तो आपकी होगी न, पिलक आपने किसका लगाया, वो मर्झी आपकी, आख का काम है देखना, अब अच्छी चीज देख रेह ने हैं, यः बूरी चीज वो आप पर निर्भर करती है, आपकी मानसिक्ता पर निर्भर करती है, इश्वर तो सब के भीतर है भक्तो, प क्या होड़ी निकल जाए तो हमारी आंख काम नि करेंगे एक्टिव nie है बिजली चली जाए तो प्लकट तो है फिकी से कभी अफ पर बिजली चली जाए तो क्या करेंगा फिकी सोक्षट एसे तो सब्सक्राइद यब सबस्थित है एक शक्ति प्वर की रूप में उपस्थित है अब उस पावरक आपको सदुप्यों करना है आप स्वतंत रहना अच्छा एक बात और है मेरी मां जब आप कोई भी गलत काम करते हैं तो एक बार आपके अंदर से आवाद जरूर आती है कि ये काम गलत है ये आपने भी अनभाव किया होगा कोई भी काम आप ग कोई भी गलत काम करें या गलत निर्णे लें तो एक बार आपके अंदर से आवाज जरूर आती है कि ये भाई गलत है हाँ या ना हाँ या ना वस वो जो आवाज आई थी ना वही आवाज इस्वर की थी उसने तुमें चेताया था जाग जाओ ये गलत कर रहे हो पर तुमन किया जो अच्छा या बुरा किया उसकी अधिकारी आप स्वयम है इस्वर का दोस मत लगाईए इस्वर को दोस मत दीजिए इस्वर इसका दोस ही नहीं है क्योंकि आपके पास बुद्धी है आपको फिटकरी और मिश्री दौनों रख दी जाएं तो आप देखकर तो नहीं बता सकते पर चाट कर बता सकते हैं हा या ना आपको मिश्री और फिटकरी यदि साच में रख दी जाए तो आप देखकर तो नहीं बता सकते हम पीस के रख दें आपके सामने दोनों तो आप दोनों में भेद देखकर तो नहीं बता सकते आँख धोखा खा सकती है पर आपक आअख में और आपकी जेवा में चेतना दे और बताए कि यह मिश्री है और यह, फिटकरी है, अब उसके बाद आप मिश्री खाए यह फिटकरी खाजाए वह मर्जी आपकी है, इश्वर ने बताया तो था कि यह गलत है, फिर भी तुमने कि अब इसका दोसी कौन है, दुरियोधन ने महा भारत की तैयारी कर ली मैं लडूँँगा तब भगवान श्री कृष्ण समझाने गए थे की नहीं सांती दूत बनकर दुरियोधन गलत है ये मत कर युद्ध सर्वना सो जाएगा पांडवों को पांच गाउं रहने के दे दे जादा मत दे सुई की नौक बराबर नहीं दूँगा कर निया इतनी से नहीं दूँगा मैं ऐसा दुरियोधन ने कहा था सुई की नौक बराबर जगह ना देने वाला दुरियोधन क्या सुई की नौक बराबर जगह लेकर गया मरते हो सुई की नौक वराबर जगह के लिए पड़ी तुम वारे बाप दादे भी नहीं लेके गए तुम भी नहीं लेके जाओगे पर मरते हो लड़ते हो हाँ इश्वर ने समझाया था दुरियोधन को माना नहीं नहीं माना तो सर्वनास हुआ मान लेता तो सर्वनास से बच जाता जो तुमारे भीतर की आवाज है मेरी मा वही इश्वर की आवाज उसे पहचान न सीखिए वही परमात्मा की चेतावनी है ये गलत है और ये सही है वो सुन के मनन करिए गंभीरता से लीजिए इश्वर की आवाज इस्वर डारेक्ट नहीं बोलता, इंडारेक्ट बोलता, आपके भीतर ही बोल देता है, वो आपसे ही बोल देता है, और वो आवाज केवल आप ही सुनते हैं, बाजू बाला नहीं सुनेगा, आपके बाजू में कोई बैठा हो तो वो नहीं सुनेगा, हाँ या ना, सही है न मे कहां रहता है भगवान, सत्य में रहता है, चित इश्वर सरवत रहे हम सब के भीतर बैठा है, किस के भीतर बैठा है, बोले जिसके भीतर सत्य बैठा, उसकी भीतर इश्वर बैठा, जिसके भीतर सत्य की जगह नहीं, उसकी भीतर इश्वर का कोई काम नहीं